देश में एक बार फिर से कोरोना संक्रमण बढ़ता जा रहा है। इसकी वजह लोगों की लापरवाही सामने आ रही है। कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए जो हिदायतें स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी की गई हैं, लोग उनका कड़ाई से पालन नहीं कर रहे हैं। पिछले वर्ष की अपेक्षा इस वर्ष कोरोना संक्रमण के मामलों में तीन गुना ज्यादा इजाफा हुआ है, जो जिले के लिए चिंता का विषय है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा लोगों से बार बार अपील के माध्यम से कोरोना हिदायतों का पालन करने के लिए प्रेरित किया जा रहा है, लेकिन लोग लगातार लापरवाही बरत रहे हैं, जिसकी वजह से संक्रमण एक बार फिर तेजी से फैल रहा है। वहीं deputy CMO doctor Ashok Kumar ने बताया कि जिले में सरकारी व प्राइवेट अस्पतालों में 45 से ज्यादा उम्र के लोगों को टीका लगाने के लिए 50 सेंटर बनाए गए हैं। अब तक रेवाड़ी जिले में उन्नासी हजार लोगों को कोरोना के टीके लगाए जा चुके हैं। लोगों को ज्यादा से ज्यादा टीकाकरण करवाना चाहिए ताकि संक्रमण से अपना बचाव किया जाए। उन्होंने कहा कि जरूरी काम हो तभी घर से बाहर जाएं। कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करने के लिए दो गज की दूरी और मास्क लगाना जरूरी समझते हुए अपना और अपनों का बचाव करें। नागरिक अस्पताल के डिप्टी सीएमओ अशोक कुमार ने बताया कि आज रेवाड़ी में जहां 27 नए कोरोना संक्रमित मिले तो वहीं तीन लोग कोरोना से ठीक भी हुए हैं। जिला में अब संक्रमितों की संख्या बढ़कर 11,500 हो गई है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा अभी तक एक लाख सतहत्तर हजार आठ सौ पैंसठ लोगों के सैंपल लिए गए हैं, जिसमें से एक लाख छियासठ हजार तीन सौ पैंसठ लोग नेगेटिव पाए गए हैं और शेष 11,500 लोग संक्रमित पाए गए, जिसमें से ग्यारह हजार तीन सौ सत्तावन नागरिक कोरोना को हरा चुके हैं। उन्होंने कहा कि अभी तक छिहत्तर लोगों की मौत कोरोना से हो चुकी है। पिछले 24 घंटे में विभाग द्वारा 370 लोगों के सैंपल लिए गए। अब जिले में सड़सठ कोरोना संक्रमित एक्टिव केस हैं।
कोरोना के बढ़ रहे हैं केस।
कोरोना के केसेस दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं। हमारे यहाँ पे भी कल भी केस निकले हैं, पहले भी हमारे केस निकलते रहे हैं, रोज़ाना दो तीन निकलते थे, अब दो दिन से नौ दस नौ दस केस निकल रहे हैं। इसलिए लोगों से मेरी अपील है कि भीड़ भाड़ भरे स्थान पर ना जाएं, घर से बाहर निकलें तो मास्क का उपयोग ज़रूर करें, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें और अपने जो हाथ हैं वो साबुन से या सैनिटाइज़र से धोएं। लापरवाही बरत रहे हैं, जनता बरत रही है लापरवाही, क्योंकि जिस हिसाब से पिछले साल केस आ रहे थे, इस समय जितने आए थे उससे तीन गुना के लगभग केसेज आ रहे हैं। अगर यही स्पीड से बढ़ते रहे तो हमारे यहाँ काफ़ी दिक्कतें आने वाली हैं आने वाले समय में। तो मेरी लोगों से यही अपील है कि भीड़ भाड़ भरे स्थान पर जब तक ज़रूरत ना हो ना जाएं, जाना पड़े तो एसएमएस का पालन ज़रूर करें। साथ में जो बुज़ुर्ग 45 साल से ऊपर हैं या 60 साल से ऊपर हैं, 45 साल से ऊपर जो भी व्यक्ति है वो कोविड का टीकाकरण करवाए। हमारे यहाँ ज़िले में सभी स्वास्थ्य केंद्रों पे, प्राइवेट हॉस्पिटल्स में लगभग 50 जगह पे टीकाकरण हो रहा है। तो जितने ज़्यादा से ज़्यादा हम टीकाकरण करवाएंगे।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।